हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 3.3 करेंगे जिसका नाम है द रोड नॉट टेकन। हम इसके क्वेश्चन करेंगे। पहले मैं आपको वार्मिंग अप दूंगा, उसके बाद मैं आपको इसके, इसका इंग्लिश वर्कशॉप करूंगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको 9th Std के सारे वीडियोज मिल जाएंगे। ओके, चलो भी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है इसमें। देखो पहला क्या है आपको, after your SSC exams results you may have to take a decision regarding the choice of a career. What factors will you consider? Choose from the block below and complete the web diagram. तो देखो इसमें आप जो लिखना रहेगा आपको ये ब्लॉक डायग्राम में वो ये रहेगा। अभी आगे चलो इंग्लिश वर्कशॉप में देखते हैं। वर्कशॉप में आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखो आपको, अ, पहला क्या है इंग्लिश वर्कशॉप। इसमें देखो पहला क्या है, read the poem again, does it have a, have a uniform rhyme scheme throughout, throughout, write down the rhyme scheme of every stanza separately. तो देखो इसमें जो आपको लिखना रहेगा फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये सबकी जो राइमिंग स्कीम है वो आपको देखो ऐसे लिखना है। ओके, अभी देखो आपको सेकंड में क्या दिया है, सेकंड में आपको write the symbols that are used in the poem to represent the following ideas. तो इसमें देखो A B C D E, तो देखो ये जो आपको पांचों है इसमें देखो आपको ये लिखना रहेगा। ओके, अभी देखो थर्ड में आपको क्या दिया हुआ है, थर्ड में देखो आपको rearrange the following facts in the proper order and fill in the flow chart. तो देखो जो फ्लो चार्ट में आपको जो लिखना है वो ये रहेगा। ओके, आगे देखते हैं। अभी देखो आगे आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखो अभी फोर्थ में आपको क्या है, फोर्थ में आपको think and write in your own words. इसमें देखो जो ए बी सी डी है, तो देखो ये पांच, जो आपको चार दिए हैं, चार में देखो आपको ये आंसर लिखना है। ओके, अभी आगे देखते हैं आपको आगे क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो फिफ्थ में क्या है आपको, from any collection of classic poetry और the internet find another famous poem by Robert Frost titled stopping by the woods on snowy evening. Try to understand the symbolism used in that poem in eight to ten lines. तो इसमें देखो आपको ये लिखना रहेगा। ओके, सिक्स में देखो आपको क्या है, write a letter to your friend और cousin telling him her about a difficult choice you have recently made. For example, pursuing one sport और hobby rather than the other और choosing between your studies and hobbies. तो इसमें देखो क्या है, tell your friend cousin how his her example helped you to take a decision. तो इसमें देखो आप ये लिख सकते हो।
ओके, अभी देखो आगे आपको सेवेंथ जो लास्ट है आपको क्या है, सेवेंथ में जो है आपको क्या है, collect quotation on the topic choice example. Example आपको decision are the hardest thing to make, specially when it is a choice between where you should be and where you want to be. Present the quotation in a beautiful hand and card paper. तो देखो आप इसमें ये लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो मिले। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.